दोस्तों अगर आपको PS related कोई परिशानी हो तो आप मुझसे consultation ले सकते हैं मैं कैसे आपको consultation देता हूँ इसको दिखाने के लिए मैंने अपने कुछ experiences को note किया है आप जाके playlist में recording देख सकते हैं साथ नहीं मैं आपको इस वीडियो में भी एक recording दिखा रहा हूँ जहाँ पर मैंने कैसे consultation दिया है वो मैं आपको बता रहा हूँ तो यहाँ पर यह जो consultation है इसके अंदर किसी की भी personal information शो नहीं करूँगा लेकिन निश्चित तोर पर यह वाली जो consultation है यह यादगार consultation रहेगी क्योंकि यहाँ पर जो person है जिनको मेरे से consultation लेनी थी उनको ऐसा doubt था कि मैं यहाँ पर किसी तरह की information को यहाँ पर receive करके उनके पैसे ना निकाल लो तो इसलिए उन्होंने most of the time सिर्फ अपने questions किये उन्होंने अपना mail को account देखने नहीं दिया तो अगर आपके भी मन में ऐसा doubt हो कि भाई हमें अपना account नहीं show करना है हमें बस कुछ doubts है जो आप हमें हम आपसे सवाब पूश है आप उसका जवाब देजिए तो ऐसा भी आप कर सकते हैं आपके account को देखने से बहतर इस्तिती पता लगती है मेहतर situation पता लगती है लेगिन अगर आप इस belief के साथ हैं कि मैं किसी भी हाल में अपना PDF account नहीं show करूँगा तो वो भी situation हो सकती है उसमें भी मैं आपको पूरी help कर सकता हूँ बिना account को देखे भी जैसे YouTube live में करता था YouTube live में भी लोग सिर्फ अपना one line में question पूछते थे तो यहां तो आप मेरे से one to one connect होते हैं आप चाहें तो कितने भी cross question कर सकते हैं मैं उनके जवाब देने में capable हूँ तो आशा करूँगा यह बात आप समझे होंगे इस call के अंदर लगबग मेरी call 21 minute चली थी बिना PF account को देखे किसी को भी बता पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो इन्होंने थोड़ा सा मेरे को अपना PF account देखने दिया फिर अचानल सही पैनिक होगे पैनिक होगे इन्हो इन्होंने सिर्फ मेरे से अपने doubts पूचे थे तो निशेत तोर पर आभी यह कर सकते हैं मेरे को कोई problem नहीं है लेकिन बहतर यही रहता है कि मैं आपके account को देखकर ही आपको best solution या suggestion प्रोड़ाइट करूँ तो आशा करूँगा आप मेरी बात समझे होंगे मैं मिलता हूँ इस वीडियो में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद